कि उल्टिया जी मशलाना और एसिडिटी चाहती में जलन होना सिन्हे में जलन होना उसका मांसिक कनेक्शन उसके बारे में यह वीडियो मैं आपसे बात्चीत करने वाला हूँ मेरा नाम है डॉक्टर दीपक केड़ेकर मैं मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहंद अथा वैसमी तग्यों महाराष्ट में आकोला में प्रैक्टिस करता हूँ एक ही घर के चार पेशन drugs मेरे आ गए उन्होंने पहले मेरा वीडियो देखा था पेट विकार का मांसिक कनेक्शन तो वो देखे एक ही घर के चार लोग आहे उसमें एक को था सिर्फ धकाराना बेल्चिक धकार आहे तो उसको क дальше बार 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 और धकार इतने जोर से आते थे कि बाकी लोगों को घर के डिस्टरब होता था कि कि इतना धकार दे रहा और आवाज इतनी धर धर आवाज आ रही है तो लोग बाकी डिस्टरब हो रहे और गोलता धकार आती मैं क्या करूं दूसरे को था एक लड़की उसको था कोई सेंड्वीचेस खाती या फिर लड़ू खाती चूड़ा खाती या कुछ भी खाती ये ब्रेड खाती तो उसको कोई उल्टी बिलती नहीं होती खाना खाया दो बार का सुबा का शांका और उल्टीयां के फिक देंगी पूरा उसका वजन कम हो रहा था उल्टियों से मतलब खाना नहीं खारी खाना नहीं खाना तीसरा जोधा लड़का उसको लेट्रिन साफ नहीं हो रही और उल्टियां हो रही दो तिन तीन नहीं लेट्रिन नहीं जाना और कुछ खाय की उल्टी खाय की उल्टी बहुत कम पस्ता था बहुत वजन कम हो गया और चौधा था उसको बहुत सारी एसी डिडिटी बहुत इसी डिडिटी इतनी जलन उसको रखता है कि सब अना यह आसा बहूरा आरहा है ऐसा पूरा जैसे हूरे हैं सीथ में और वो काफी सारे दभाइया सभी लोग इसे दभाय कारे ओमि प्रजल की दुबधी खारे सिर अलग अलग प्रकार के जेल जो है लिक्विड वो ले रहे हैं और तभी भी कुछ रिया। सब तरह की जाज करवाई, एंडोस्कोपी कर दिया, है न, अलग-अलग प्रकार के ब्लड टेस्ट उनके हो गए, पेट की जाज, एक्सरे हो गए, सोनोग्राफ हो गए, सब कर लिया, कुछ नहीं मिल रहा था, आकर मेरे पास में आए, मुझे तो ऐसा चैलेंज हो गए, कि बहुत दूर से आया हो है, सुनके आया है मेरा नाम और इनको करना कैसे ठीक है, पहले उनको मैंने बताया है कि देखो, यह जो है, यह आपका औरगेनिक कॉस, मतलब वहाँ पेट में कोई प्राब्लेम नहीं यह आपको पता है क्या, क्योंकि आपने पूरे सब तरह की इन्मेजिगेशन कर लिये, अभी उसमें तो कोई प्राब्लेम है नहीं, हाँ यह तो हमको पता लगता है, मगर हमके जूट बोल रहे है, हमको तो उल्टी यहाँ दिये, हमको तो ऐसे इड़ हो जूट में जूट आप नहीं बोल रहे हैं, आपको सही में तकलीव हो रही है, मैं मानता हूँ कि सही में तकलीव है, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं ऐसा नहीं बोरू कि आप जूट बोल रहे हैं, मगर structural damage नहीं है, बदन में या पचन संस्ता में वहाँ कोई structure में कोई fault नहीं है, जो भी fault है वो यहाँ है, तो उनको भी वह समझ मैं है, मैंने psychology भी दिया, कुछ medicines, हमने कुछ ऐसी develop की है, मतलब जो अलोपेटिक medicine है, वह हमको ऐसे permutation combination में मैं देता हूँ, जो भी यहाँ बताना मेरे लिए असंभव है, मगर ऐसी मैंने medicine, जो अलोपेटिक में वह ऐसी विकसित की है, पेट दर्द के लिए, कि वह दे relax होके उनको नीन अच्छे आ जाती है, और बहुत सारा फायदा होता है, एक तो लेडी इनके साथ मेरे पास में आया थी, पचीस साल का पेट का दर्द, पचीस साल से पेट में दर्द है, मैंने उसको सिर्फ कुछ दवाईं दिया, और आठ दिन के अंदर उसका पुरा कि टेंशन से वो पूरा वहां जो अलग-अलग सिक्रीशन जो होते हैं पेट में वो टेंशन के जारा सिक्रीशन होते हैं, सिक्रीशन होने से और पच्छन समस्ता एक तो ज्यादा मॉटिलीटी उसको आती है, मतलब ज्यादा चल भी-चल, मतलब चल पहल हो जाएंगी, पेट में बहुत सारा वजन दार ऐसा लगना, भूक न लगना, ऐसे अलग-अलग शन आएंगे, ये चारो जो बहन भाई थे एक ही घर के, उनको साइको थेरपी, दवाई देखे और उनके दिमाग में चल रहा क्या है, उनको अलग-अलग प्राब्लेम्स थे, जो एक वजन था, 84-84 किलो वजन था, शायद उसके वज़े से उसको उल्टियां चलोगी उसका वजन घट्टे-घट्टे-घट्टे 56 किलो तक आ गया था, तो शायद वो एक होंगा, मगर बाकी वो अच्छा खाती थी और पचाती भी थी, तीसरा जो लड़का था, उसको और सबसे बात किया, लोगों को बहुत ही रिलाइस लगा, दवाई और साइको थेरपी और सम्मूहन उप्चार पद्दती से, सबको आराम हो गया और सब लोग अच्छे हो की निकल गया, तो ऐसे काफी सारे लोग, पेट के दर से, पेट के तकलिप के दर से बहुत पिडित है, उनको ये इस तरह की दवा मिल जाती है, इस तरह की साइको थेरपी होती है, उनको ये पता चल जाता है कि पेट विकार का मांसिक कनेक्शन कैसा है, और तान तनाव कम करने से यहां का तनाव कम हो जाता है, ये पता चला, तो काफी सारे लोग अपना जो जीवन है, वो अच् इस वी गूर्प में शेयर करो ताकि सबको इसके बारे में जानकारी होंगे और लोग अच्छा जीवन जी सकेंगे आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो शेयर करो लाइक करो और बेल आइकॉन आता है उसके पर क्लिक करो ताकि मेरी विडिकने अपको झाल झाल